ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मीन राशी वालू हो जाओ ते यार क्योंकि अब 18 सितंबर से 24 सितंबर याने किन 7 दिनों में सूरज की तरह चमकेगा आपका भग्य जा दोस्तू भगवान शूरेदेव के असिरवास से आपके लिए 18 सितंबर से 24 सितंबर याने किन 7 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है जा दोस्तू इन 7 दिनों में सूरे के सुभ योग और कारेशिद्धी योग से आपको इन 7 दिनों में 5 सुभ समाचार और बड़ा सरप्राइज मिलेगा जा दूस्तू इन साथ दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा और बहुती भाग्या शालिशा में साबित होने वाला है जा दूस्तू भगवान शुरेदेव के असिरवास से इन साथ दिनों में बन रहे कार्य शिद्धी योग सुर्य के सुब योग आपके लिए सुब सैयोगों का निर्मान कर रहे हैं जा दोस्तो ये सुभयोग आपके जीवन में अब बड़ा परिवर्तन लाने वाले हैं जा दोस्तो इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति पूर्ण रूप से आपके पक्ष में साबित होने वाली हैं जा दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको 18 सितंबर से 24 सितंबर याने कि इन सात दिनों के आपकी राशी के शटीक और शंपोन राशी फल्क के बारे में बताने वाले हैं कि इन सात दिनों में ग्रह गोचर के हिसाब से किन कि चीजों से आपको फायदा होगा किन कि चीजों से आपको शावधान रहना होगा शाती साथ इन साती दिनों में ग्रह नक्षत्रों के इसाब से आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वेपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत बपून और शटीक जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं, वीडियो बहुत महत बपू हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहीगा आपके लिए 18 सितंबर से 24 सितंबर याने किन 7 दिनों का यह महत्पपोन है समय दोस्तों यह समय आप धर्रे वे विवेक का उपियोग करके किसी भी समस्या को सुल जाने में शक्सम रहेंगे आर्थिक पक्ष पहले से अधिक मजबूत इस्तिती में रहेगा परिवार के लोगों की छोटी मोटी जरूरतों का ध्यान रखना आपको खुशी प्रदान करेगा पुराने मित्रों से भी मुलाकात हो सकती है पुराने गलतियों से सीख कर आप और अधिक बहतरीन नीतियों पर विचार विमर्ज करेंगे स्वैम को उत्तम इस्तिती में पाएंगे और सफलता भी आपको हासिन होगी घर के नवीनी करण तथा शाज सज्जा संबंदी कोई रूप देखा भी बनेगी शाति साथ धर्मिक तथा आध्यात्मिक गति विदियों में आपका रुजहन रहेगा किसी जरुतमंद की मदद करने से आपको आत्मिक खुसी भी प्राप्त होगी किसी सुबचिंतक का आशिरवाद वे सुब कामनाएं आपके लिए वर्दान साबित होंगी दोस्तों साति साथ यह समय आप किसी रुक हुए काम को उन रूप से संपन करने में सफल रहेंगे बहतर करने के लिए आप कुछ शकारत्मक बदलाव लाने पर विचार करेंगे आपके विनारम स्वभाव की वजए से समाज वे संबंधियों में उचित इस्तान बना रहेगा आपकी योगटा वे च्छमता लोगों के सामने आने से उनके दिल में आपके प्रती विसेश सम्मान रहेगा किसी जरुतमंद मित्र की मदद करने से आत्मिक शांती आपको प्राप्त होगी कुछ समय परिवा के साथ हास परियास तथा मनोरण्यन संबंदी कारों में व्यतीत होगा दोस्तो साथ यह समय दोड़ धूप की अधिक्ता तो रहेगी परंतु घरों की सफलता आपकी ठकान को दूर भी कर देगी समय की चाल अब आपके पक्ष में हैं अनुबवी लोगों का आपको साथ मिलेगा साथ साथ कभी कभी किसी काम में मनो अनुकूल परिणाम ना मिलने से आपको ऐस हैजता महसूस होगी परंतु जल्द ही समाधान भी प्राप्त होगा व्यर्थ के कामों में आप समय नष्ट ना करें तता खर्चे भी बजट के अनुसारी करें तो अच्छा रहेगा आर्थिक मामलों में काफी सूज बूज कर वे सोच विचार विमर्स करके आप निर नेलें किसी प्रकार का विश्वास गहत या धूका हो सकता है अपना कोई भी प्लान किसी के समक्ष सरवाजनिक आप ना करें तथा अपनी महत्पपूर्ण वस्तूओं को बहुत अधिक समाल कर रखें किसी नजदी की व्यक्ति से अचानक ही किसी मुद्दे पर वाद विवाद उत्पन हो सकता है शान्ति पून ढंग से आप मामला सुल जाएं अपनी गतिविदियों तथा योजनाओं के बारे में किसी से आप चर्चा ना करें उन्हें गुप्त रखें दोस्तों साथि साथ वाहन या कोई भी मसीनरी संबंदी उपकरन बहुत ध्यान पूर्वक इस्तमाल करें किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई एप्रिय या एशुब समचार आपको मिल सकता है खर्चों की अधिक्ता पर अंकुस लगा कर रखना आवश्चक है साथि साथ अपने रिष्टेदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका है इसलिए क्रूदी स्वबाब पर आप नियंतर रखें साथिसाथ अध्यनरत विद्ध्यारती आलस की वज़े से पढ़ाई में भी पिछड सकते हैं किसी प्रकार की यात्रा को करने से आप परेज करें क्योंकि किसी भी प्रकार का फाइदा ना होने की इस्तिती लग रही है शंतान की परेशानियों में आपका शयोग सर्वोत्तम रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच आपसी समंझस मधुर रहेगा पुराने मित्र से मुलाकात परसन तादेगी तथा पुराने यादे भी ताजी होंगी घर का वातावरन खुसनुमा बना रहेगा जीवन साती के साथ भी संबंद मधुर तापून रहेगे अध्यदिक विश्टता के बाबुजूद भी घर परिवार पर शमय देना परिवारिक संबंदों को और अधिक मजबूत करेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा बना रहेगा शाती सात जीवन साती का सायोग परिवार के वातावरन को शांती पून तथा अनुशासित बना कर रखेगा किसी मांगलिक कारे संबंदी योजना भी बन सकती है दोस्तो प्रेम जीवन के दरश्टी कौन से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है इस समय का आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तो बात अगर आपके वैवसाय और केरियर की करें तो यह समय आप अपने करेच्छेतर में अपनी गतिविदियो में और अधिक सुधार लाने का प्रेतन करेंगे परंतु डील करते समय बहुत अधिक चोकन्ना रहने की आपको आवश्य रकता है थोड़ी सी असावधानी या फिर गलती का बड़ा खाम्याजा आपको भूगतना भी पड़ सकता है नोकरी में कोई तरक्की मिलने की भी उम्मीद है किसी उच्च वैवरिष्ट अधिकारी के सैयोग से राजी की एक काम पूर्ण होंगे कहीं से रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है वैविशाय में बहुत अधिक कार्रे तथा किसी नई जिम्मेदारी की अधिकता रहेगी घर परिवार की उल्यनों से ध्यान हटा कर अपने वैविशाय नोकरी पर आप अधिक ध्यान दें नोकरी पेसा व्यक्ती अपने लक्षय को पूर्ण करने में समर्थ रहेंगे साथिसाथ इस्थान परिवर्तन संबंदी समाचार भी आपको प्राप्त हो सकता है साथिसाथ वैवसाय संबंदी नई नई बातों की जानकरी आपको प्राप्त होगी इससे आत्म विश्वास बढ़ेगा ओफिस के काम से किसी टूर पर भी आपको जाना पड़ सकता है साथ ही बॉनस या तरक्की के भी योग बने हुए है अपने संपर्क सूत्रों के दाइरे को और अधिक विश्टरित करना आपके लिए फायदेवन्द साबित होगा साथिसाथ ओफिस में कोई ऐसी गलती या आप से चूक हो सकती है जिससे आपको अधिकारियों की डाट का भी सामना करना पड़ सकता है इसलिए थोड़ा साफधान रहें शाथिसाथ कारेच्षेत्र में मरम्मत वै रंग रोगन संबंदिक कार्यों की भी योज ना बनेगी युवा वर्ग को अपने केरियर संबंदी कोई महत्पपोन सूच ना मिल सकती है जिससे उनको बहुती खुसी प्राप्त होगी कमीशन संबंदित वैवसाय में भी आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी करने वालों के लिए यह समय बहुती अच्छा साबित होगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय ब्लड प्रेशर तथा डाइवेटेज की परिशानी से संबंदित लोग अपना ध्यान अवश्य रखें तनाव को अपने उपर हावी ना होने दें मौसमी बुखार भी रह सकता है अपनी दिन्चरिया को आप शेय मित रखें बदलते मौसम के नकारात्मक प्रभाब काशर आपके स्वास्थ पर भी पढ़ सकता है इसलिए आप आरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें संतुलित आहार लें और शादिसात योग और प्रणयाम का शहरा लें आपके स्वास्थ के लिए अच्छा रहेगा